स्नैक्स खाना हर किसी को पसंद आता है, छोटे हों या बड़े, बड़े चाव से खाते हैं। लेकिन जो आज स्नैक्स रेसिपी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ, ये इतनी टेस्टी बनने वाली है। आप जब इसको एक बार बनाएंगे ना तो घंटों इसका स्वाद जो है मुंह में रहने वाला है और जिसको बना के खिलाएंगे आप तो तारीफ़ों के पुल आपके लिए वो बांधने वाले हैं। और इसको बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स, ये अंदर से बहुत सॉफ्ट है और ऊपर से ये बहुत क्रंची बनने वाली है और जिसको बनाना बहुत आसान है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं Jyoti Cook with Jyoti में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। स्नैक्स को बनाने के लिए सबसे पहले नीड हमें यहाँ पे रहेगी उबले हुए आलू। तो यहाँ पे आलू को उबाल के बिल्कुल पूरी तरीके से ठंडा कर लेना है, गरम आलू का यहाँ पे बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। उसके बाद में ग्रेटर लेना है, ग्रेटर से जो है आलू को हम ग्रेट करेंगे क्योंकि हमें आलू में कोई भी गुठली नहीं चाहिए। तो बिल्कुल इसको आप जो है फाइन ग्रेट कर लें। और यहाँ पे लेने हैं हमें कुछ ब्रेड्स। तो यहाँ पे हमने दो ब्रेड लिए हैं। ब्रेड को हम तोड़कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। इसको एक बार हम ग्राइंड कर लेंगे तो एक बहुत अच्छा सा ब्रेड का जो है हमें चूरा मिल जाएगा, ब्रेड क्रम्स मिल जाएगा। तो इसको हम पहले ब्रेड क्रम बना लेते हैं, उसके बाद में हमें इसको इस्तेमाल करना है। और ये देखिए मैंने एकदम फाइन ब्रेड क्रम्स जो हैं ब्रेड के बना लिए हैं। अब हम इसको आलू में जो है ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पे कॉर्नफ्लावर लेना है। तो अभी यहाँ पे मैं दो चम्मच ऐड कर रही हूँ। उसके बाद में इसको फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें ऐड करने वाले हैं आधा चम्मच इसके अंदर काली मिर्ची कुटी हुई है और उसके बाद में आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा चिली फ्लेक्स, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं मसाले जो भी हैं। उसके बाद में आधा चम्मच हमें यहाँ लेना है जीरा और उसके बाद में यहाँ पे आधा चम्मच लेना है हमें ऑरिगेनो। ऑरिगेनो से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और स्वाद के अनुसार नमक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम इसमें ऐड कर देंगे। और एक मीडियम प्याज आपको कट करके इस तरीके से ले लेना है। अब हमें क्या करना है, सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिलाना है। आलू बैटर हमारा बिल्कुल एकदम बढ़िया से बन के तैयार हो, बिल्कुल इस तरीके से हमें जो है सब चीज़ों को मिला लेना है। और अब हम क्या करेंगे, देखिए फ्रेंड्स हमने बैटर बिल्कुल पूरी तरीके से अच्छे से मसल के ले लिया है। अब यहाँ पे लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में हम थोड़ा तेल डाल के उसको गर्म होने के लिए छोड़ देंगे क्योंकि तेल को गर्म होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। बैटर को हमें ना रेस्ट नहीं देना है, तुरंत बनाना है। तो यहाँ पे तेल हमने गर्म करने के लिए रख दिया है और बैटर में हमने एक चम्मच से थोड़ा सा कम तेल डालना है और थोड़ा सा हमें लगाना है हाथ पे। आप चाहें तो कॉर्नफ्लावर का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हमें छोटी-छोटी बॉल बनानी है। आप तेल से नहीं बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा आप जो है कॉर्नफ्लावर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। कॉर्नफ्लावर लगाएं, उसके बाद में छोटी-छोटी बॉल बना लें। और देखिए बिल्कुल इस तरीके से ना हमें छोटी-छोटी बॉल बनानी है। जो इस तरीके की छोटी-छोटी बॉल्स होंगी फ्राई होने के बाद है ना बहुत सुंदर लगती है। तो बिल्कुल आपको इसी तरीके से छोटी-छोटी बॉल बनानी है। और फ्रेंड्स अगर बैटर आपका थोड़ा सा अगर गीला रह जाता है तो उसमें आप ब्रेड क्रम्स या फिर इसमें कॉर्नफ्लावर भी मिला सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स हमने जो है सब बॉल्स बना के रेडी कर ली हैं। तो बिल्कुल इसी तरीके से छोटी-छोटी बॉल्स आपको बनानी है। स्नैक्स को थोड़ा सा और खस्ता बनाने के लिए क्रंचीनेस उसके अंदर आए तो उसके लिए हमें यहाँ पे लेना है ब्रेड क्रम्स। तो आप ब्रेड के इस तरीके से क्रम्स बनाकर तैयार कर लें। उसके बाद में यहाँ पे लेना है मैदा। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच मैदा ले रही हूँ। उसके बाद में हमें क्या करना है, इसको बढ़िया से घोल लेना है।
एक स्लरी बनानी है तो बिल्कुल इस तरीके से जैसा आप देख पा रहे हैं कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा दे रही हूँ। उसके बाद में थोड़ा सा हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, थोड़ा सा ऑरिगेनो और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, इसको भी हम बढ़िया से मिला लेंगे। उसके बाद में हमें क्या करना है फ्रेंड्स कि हम एक बॉल उठाएँगे और बॉल को उठा के हमें जो हमने स्लरी बनाई है इसमें हमें डिप करना है और दो, दो चम्मचों की सहायता से, दो स्पून से आप इसको जो है बिल्कुल हमें ना जो हमने ब्रेड क्रम्स बनाए हैं उसमें हमने स्लरी को नहीं डालना, वरना ब्रेड क्रम्स हमारे ना गीला हो जाएगा। तो आप जैसे आपको कंफर्टेबल लगे वैसा आप जो है स्लरी में से निकालें, कॉर्नफ्लावर में इस तरीके से डिप करें और उसके बाद में थोड़ा सा जो उस पर एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स लगा हुआ है उसको हमें हटा देना है। तो बिल्कुल देखिए मैं आपको फिर से दिखा दे रही हूँ कि आपको इसी तरीके से करना है। एक बार स्लरी में डिप करना है, फिर उसके ऊपर कोटिंग देनी है ब्रेड क्रम्स की और थोड़ा सा हाथ से हम इस तरीके से उसको रब करते हुए थोड़ा एक्स्ट्रा जो इसमें लगा हुआ है उसको झाड़ देंगे। तो सभी जो बॉल्स हैं हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए बॉल सब बन के रेडी हो गई है। ऑयल भी अपना गर्म है क्योंकि हमने गर्म करने पहले ही रख दिया था। अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ऑयल को बहुत ज़्यादा एकदम हाई हीट पे आपको गर्म नहीं करना है, बस इतना कि अच्छे से गर्म हो, एकदम से जो हम बॉल उसके अंदर डालें तो वो आपस में चिपके ना। और ऐसे हमें एक एक करके इसके अंदर बॉल डालते रहना है। और बॉल डालते समय भी है ना आप थोड़ा सा इस तरीके से वापस से एक बार इनको थोड़ा सा रोल रोल कर लें तो इस पर जितना भी एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स लग, लगा होगा वो कढ़ाई में नहीं गिरेगा, ऑयल हमारा ख़राब नहीं होगा। तो हमें इसी तरीके से इसमें हाथों में रोल रोल करते हुए इसको जो है फ्राई कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे दो मिनट मुश्किल से इसमें लगे हैं और ये इतना अच्छा एकदम इसमें कलर आ गया है। और हमें ये प्रोसेस जो है ना फ्राई करने वाला पूरा जो है मीडियम फ्लेम पे हम इसको करेंगे, एकदम से हाई फ्लेम पे नहीं करना है, वरना वो क्या होगा ऊपर वाली जो लेयर है वो ब्राउन तो हो जाएगी लेकिन एकदम से क्रंची नहीं बनेगी। तो देखिए क्रंची बने उसके लिए आपको मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से इसको फ्राई करना है और इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप इसको चाहें तो जो क्रम कोटिंग हमने की है वैसे क्रम कोटिंग करके इसको एयर टाइट डब्बे में भर के आप फ्रिज में भी इसको स्टोर कर सकते हैं। और देखिए हमने बहुत अच्छे से इसको गोल्डन कलर आने तक इसको फ्राई कर लिया। और फ्रेंड्स ये खाने में इतने टेस्टी है ना, आप एक बार बनाएंगे ना तो इसको बार बार banana chahenge, लेकिन आपको करना होगा इसको मीडियम फ्लेम पे ही, हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे। और देखिए फर्स्ट बैच हमारी एकदम से गोल्डन ब्राउन हो गई है और सेकंड बैच जो हमारी बची है उसको भी हम इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक इनको फ्राई कर लेंगे। और फ्रेंड्स देखिए कितने सिंपल और कम इंग्रेडिएंट से हमने कितना अच्छा एक स्नैक्स बनाया है। इसको आप पोटैटो लॉलीपॉप के नाम से भी बोल सकते हैं, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इसको जैसे बनाएं और बनाने के बाद में प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको जो ये रेसिपी है कैसी लगी। और ये देखिए फ्रेंड्स हमने सभी पोटैटो लॉलीपॉप्स को बनाकर रेडी कर लिया है और ये सच्ची में इतनी बढ़िया है।
अंदर से एकदम से सॉफ्ट है और ऊपर से उतनी ही क्रंची है और खाने में इसमें बहुत मज़ा आता है। सेम आपको जैसे हम रेस्टोरेंट वगैरह में जाके खाते हैं ना, तो वही रेस्टोरेंट वाली फ़ील आपको यहाँ पे मिलने वाली है। आप एक बार मेरे कहने से ज़रूर इसको बनाएं और ये इतना क्रंची बनती है ना कि बस मज़ा आ जाता है मुंह में। इसका जो स्वाद है, हमने जो ऑरिगेनो इसके अंदर ऐड किया है उससे बहुत अच्छा आपको फ्लेवर मिलेगा। ऑरिगेनो और काली मिर्ची इसके अंदर आप बिल्कुल भी जो है स्किप ना करें, बहुत अच्छा उससे टेस्ट आता है। कुछ एक चीज़ें होती हैं जिनसे फ्लेवर बिल्कुल से डिफरेंट हो जाता है स्नैक्स का, तो ऑरिगेनो और इसके अंदर काली मिर्ची आप ज़रूर ऐड करें। और आप इनको किसी भी तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे देखिए इस तरीके से टूथपिक लगा के इनको जो है इस तरीके से सर्व कर दिया है। तो देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, देखने में ही अच्छा लग रहा है, मन कर रहा है कि बस खा लो। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना और न्यू हो तो please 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 friends subscribe करना। मैं कोशिश करती रहूँगी आप लोगों के लिए बिल्कुल ऐसे सिंपल रेसिपी लाती रहूँ। Bye bye.